तो अब हम डिस्कस करने जा रहे हैं Soil Health Card Scheme के बारे में। तो देखिए, इसकी शुरुआत हुई थी 2015 में, 2015 में इस स्कीम की शुरुआत हुई थी। अब 2015 को याद कैसे रखा जाए? देखिए, सॉइल, हम नहीं चाहते हमारा जो सॉइल हो ना वो बहुत ज़्यादा एसिडिक हो या बहुत ज़्यादा बेसिक हो, बीच की वैल्यू होनी चाहिए, ठीक है ना, बहुत ज़्यादा एसिडिक ना बहुत ज़्यादा बेसिक। तो किसी महीने में बीच की कौन सी तारीख आती है? बीच की 15 तारीख आती है। सो 2015, ठीक है। तो इस स्कीम की शुरुआत कब हुई? 2015, ठीक है। Nodal ministry, ministry of agriculture and farmer welfare. Basic objective ये ना कि जो फर्टिलाइजर का यूज़ है वो जुडिशियस हो और बैलेंस यूज़ हो, ताकि over excessive use of fertiliser ना हो और सॉइल की हेल्थ में कोई इशू ना आए, ठीक है। इसका स्लोगन है वो है स्वस्थ धारा और खेत हरा, स्वस्थ धरा खेत हरा। की फीचर की बात करें तो देखिए, जो सॉइल हेल्थ कार्ड मिलेगा ना उसमें 12 पैरामीटर्स पे सॉइल हेल्थ की प्रॉपर्टीज़ होंगी, 12 पैरामीटर्स पे सॉइल हेल्थ की प्रॉपर्टी दिखाई जाएंगी। ये 12 पैरामीटर जो होंगे वो 4 पार्ट में डिवाइड होंगे। पहला मैक्रोन्यूट्रिएंट, इसमें एनपीके कब दिखा जाए कि एनपीके का कितना रेशियो आपके सॉइल में है। दूस-, तीस-, दूसरा चीज़ माइक्रोन्यूट्रिएंट, जिसमें बोरॉन, आयरन, मैग्नीज, कॉपर और जिंक के बारे में बताया जाएगा। तीसरा सेकेंडरी न्यूट्रिएंट, इसमें सल्फर के बारे में बताया जाएगा। और चौथा फिजिकल पैरामीटर, जो कि पीएच बताएगा, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी बताएगा और ऑर्गेनिक कार्बन बताएगा आपके सॉइल का, ठीक है। जो कार्ड इशू किया जाएगा ना ये हर 3 साल में इशू किया जाएगा। और अभी, अभी ये स्कीम जो है ना ये राष्ट्रीय कृषि विकास योजना के अंदर सॉइल हेल्थ एंड फर्टिलिटी के अंदर अब मर्ज कर दिया गया है फ्रॉम 22-23। और एक बड़ी खास बात यह ना कि 19 फरवरी को अब सॉइल हेल्थ कार्ड डे मनाया जाएगा, ठीक है। इसकी शुरुआत सूरत, सूरतगढ़ राजस्थान से की गई थी। अब इस स्कीम के under village level soil testing lab बनाए जाएंगे, किसके द्वारा? इंडिविजुअल एंटरप्रेन्योर हो सकते हैं या फिर कम्युनिटी बेस्ड एंटरप्रेन्योर हो सकते हैं, ठीक है। टोटल टारगेट क्या है? 3 साल के अंदर दो हज़ार तेईस, दो हज़ार, दो हज़ार तेईस से लेकर 2026 तक 3 साल के अंदर ना 7500 लैब बनाए जाएंगे, 7500 लैब बनाए जाएंगे आने वाले 3 सालों में, ठीक है। और जो बेनिफिशियरी होंगे ना ये 18 से 27 साल के बीच होने चाहिए, ये 10वीं पास होनी चाहिए, उनके, उनको साइंस और नॉलेज और कंप्यूटर होनी चाहिए, ठीक है। साइंस, विज्ञान और कंप्यूटर की ठीक ठाक नॉलेज उनके पास होनी चाहिए और उम्र 18 से 27 साल होनी चाहिए। जो फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड की जाएगी वो अप टू 1.5 लाख रुपए होगी, 1.5 lakh for establishment of village level soil testing lab, ठीक है, ओके। तो और कुछ नहीं था स्कीम में, इसकी डॉक, इसकी मैं पीडीएफ शेयर कर दूंगा आपके ग्रुप, अपने ग्रुप में, आप लोग ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है, ओके, thank you.